नमस्कार मैं हूँ सुरेट सभान के और आप देख रहे बिंदास बोल बिंदास में हम आपके सामने लगातार उन सारों मुद्धों को लेकर आ रहे जो ओवेशी से जुड़े है ओवेशी एक व्यक्ति ना होकर एक ऐसी दृष्ट विचान धारा है जिस विचान धारा को लेक हम आपके सामने ये सारा कार्गम लेकर आए हैं उद्धेश रहे कि ऐसे देश द्रोही ताकते बे नकाब हो हिंदुस्तान के सामने उनकी सच्चा ही पता चले और उस सच्चाई से इस देश का होने वाला संभावी जो नुकसान है बच सके और इसलिए आज हम आपके सामने इसी कड़ी में, OVC के नंगा नाच के कड़ी में, एपिसोड लेकर आ है, जिसमें हम कहे रहे हैं, कि क्या, यह हिंदुस्तान को फटा करने की जो बात करता है, वैसे तो यह दुनिया को फटा करने की बात करता है, लेकिन जो हिंदुस्तान को फटा करने की बात करता है, उसमे तोडने का जिसका शिकार बाबा साब अमबेड कर नहीं हुए लेकिन कुछ दलित नेता वर्तमान में छोटे मुठे स्तर पर इसका शिकार होते कुछ जगा दिख भी रहे हलाकि जिन दलित नेताओं का इसने उपयोग किया उसको बाद में फेग देने की भी जादा उधारन है लेकिन फिर भी बदलते राजनेती के महाल में ये मुस्लिम दलित फॉर्मले के साथ हिंदु में तोड़ो फोड़ो राजकरों की नीती अपना रहा है और ऐसे में इसने जिस प्रकार की नीती अपना कर इस पूरे कैंपेंड को अभियान को चलाया है उसके बहुत ही घिनेन पहलू भी है और गिनोने पहलू कुछ ऐसे है जो पहलू को हम सोच नहीं सकते जिनके बारे में हम विचार नहीं कर सकते जो हमारे दिमाग में कभी आ नहीं सकता लेकिन ऐसी ऐसी बाते की जा रही है जिन बातों को सुनकर हमारा आपका दिमाग तो खराब होगा ही लेकिन हि और ही सामानने शब्दों में आपके सामने इस कायरगम को इसलिए लेकर आये हैं क्योंकि आपको इसकी सच्चाई पता चले और आपके सामने हम बातों को रख पाए हमारे साथ इस पूरे कायरगम में कुछ आती थी जुड़े रहेंगे उन सब से भी बात करेंगे लेकिन हमार भाजबा के दलित नेता के तोर पर जाने जाते हैं वो भी हमरे साथ रहें गें हमेरे साथ वरिष्ट पत्रकार विज़े होए हैं और वी और झालक नेता हमारे साथ जुड़ेंगे उन्हें को आपके सामने लेकर आएंगे लेकिन मैं आपको एक हैसा वीडियो दिखाने जा रहा हूं जिसकी कल्पना आप नहीं कर सकते हैं पहले उसको देखते हैं उसके बाद आतितियों के पाथ चलते हैं हमारे ये डलिट नौजवान की तखरीर के बाद तो इन्शालला मुझे लगता है कि इस इलाखे में जित्टे बड़े की दुकाने कल से उनके सेल में जाफा हूं आने देखिए आप के बीफ के ओपर गाना बना दिये हम बोले तो केस बुक कर देते है अब हमारा दलिट भाई बोरा कि हम फखर से कह रहे हैं कि हम बड़ा खाते हैं खाना चाहिए गरीब क्या खाएंगा गरीब के पास पैसे नहीं है ना मुसल्मान के पास पैसे है कहा से बकरे का गोश्ट खाएंगे दलित और मुसल्मान अगर गोश्ट खाना है तो वही बड़े का खा सकते तो अब इन्शालला ताला मुझे लगता है कि पूरे बिस्मिल्ला होटलों का भी बिस्मिल्ला होगा पूरी दुकानों में जितने बड़े के दुकाने हैं इन्शालला कल से सेल में और इजाफा होगा तो इसके लिए तमाम दुकान वालों को इनका शुक्रियादा करना और बलके जितने हिद्राबाद सिकंद्राबाद में बड़े के गोश्की दुकाने हो लोग एक समीनार करके हमारे नौजवान लीडर को बुला यह दलित के उसका साइधा क्या है बताएंगे वह इसका संद्राबर रखता है यह बोल रहा है उस बीप पार्टी के बाद जहाँ पर Bip पारटी करने का एक ऐसा अठास हुआ जिसके द्वारा लोगों में एक ऐसी भावना उद्विक्द भावना भड़काने का प्रयास किया गया उस बीप पार्टी को प्रमोट करते हुए अब हम केवल मुसल्मान नहीं बलकि दलित भी कैसे बीफ गाय का मास खाते है ये इसके भाषन का अर्थ है इसके कई पहलू पर हम बात करेंगे हमने आठ पहलू आज के करकम के लिए दलीत मत विभाजन को लेकर निकाले है लेकिन मन विभाजन की भी बात करता है आस्ता और श्रद्दा के विभाजन की बात करता है मैं चलता हूँ हमेरे साथ वरिष्ट नेता है कॉंग्रेस के डिपूरी स्पिकर डिल् उससे यह भारतिय भारत के समाज को बांटने की बात कर रहे हैं। तो इसलिए बावासाव अंबेड करके अनुयाई कभी भी इस तरह की बात को नहीं स्विकार करेंगे वो भारत के समाज के साथ में हैं चाए वो मुस्लिम हैं चाए वो हिंदू हैं लेकिन वो बटने के लिए तयार नहीं है ऐसे लोगों की बातों में वो नहीं आएंगे और म कोट को ना बटने दे वो राजनीती ना करें इस तरह की जो उनकी ये चाल है मैं समझता हूं कि इसको भारत के लोग सुईकार नहीं परंगे चाहे वहिंदु हैं चाहे मुसलिमाइं कोई भी धरम के लोग है मैं ज्यकूँ यह कहना है कि भारत का समाज बिल्कुल नहीं बटेगा बिल्कुल और देश-की एक्ता रखंटा लोगों के सामने परोश रहा था क्या है आपकी पहली प्रतिका देखिए सुरेश जी लोकतंत्र में हर एक आदमी को अपनी बात कहने की पूर्ण अजादी है पर बात कहने का मतलब यह नहीं है कि आप इस तरीके के भड़काऊ भाशन दो जिससे की विभाजित हो समाज और द के कटरपंथी अल्प संख्यक वर्ग जो है वो इनको सपोर्ट कर रहा है यह पहले तो हैदराबाद सिटी तक ही थोड़े सीमित थे पर अब महाराष्ट्र के विधान सभा चुनाव में भी यह दो सीटें ले गए और तथा कथे सेकुलर सारे जितनी पार्टियां थी चाहे वो कॉंग्रेस थी चाहे वो जेडी यू थी चाहे वो राष्ट्र उसकी अपना लालू जी की पार्टी थी सब धरीद की धराई रह गहीं तो यह एक डेंजरस फेनॉमेना है देश के लिए इनका इस प्रकार बढ़ना बिल्कुल हलाकि मैं मैं अपनी बात स्पष्ट कर दो सीठे ले भी सीठे लेर यह मतलब कोई राजनbuatिक दल ले तो उसकी चिंता करने का का रणने कई दल आते रहते हैं बढ़ते रहते हैं दूर होते जनता दल कभी सत्ता में था केंदर की आज कहा है पता नहीं यह जो कारगम चलाने का उद्देश से हैं इसके राजन Feri का प्रगती पर हमें कोई आपती नहीं है यह देश की राजनेतिक नहीं बलकि सरवार्त से जो दुर्गती करने के लिए फॉर्मुला अपना रहा है यह हमारा चिंता का सबसे बड़ा विशे है और इसलिए हम आज तक लगातार 24 वे दिन यह कारकम हिंदुस्तान के सामने लेकर लोगों को बता रहे कि कैसा नंगा नाश कर रहा हमारे साथ हैदराबाद से जुड़े हुए है मुनिश सिंग दलीत निता है युवान निता है हम आपसे जानना चाहेंगे मुनिश जी की यह दलीतों का भी कैसे उप्योग करके अंदरप्रदेश में तिलंगाना में राजन साथ है और अपने घंदूस्तान के अंदर यह जहां-जहां पर बी अपने सीट से वभी द्वारा खड़ा करना चाहता है मैं हमारे वो दलिद भाया कि आप लोग इसके भड़ताओ भाशन में मत आये जिस तरह से बाला साथ अमबेटकर जी ने इनको भी एक पैसे से खरीदना चाहता वो टाइम पे उन्होंने अपने अपने राष्टर के बारे में सोचके उनको मूँ तो जवाब दिया था तो मैं दलिद भाया उसे यही कहूंगा कि इसके भड़ताओ भाशन में ना आए और ना ही उसके उसके पर सोचे और हमें सब एक जूट होकर आज लड़ने की स्थिति है जिस तरह से यह कहता है कि हम हमारे दलिद भायाوں को बीफ खिलांगे खाना उसे ज़रूरी हो को कहता है मैं हमारे दलिद भायान से कुछना चाहता हूं कि आप लोग सोचिए यह जिस तरह से हिंदूस्तान के अंदर हर शेत्र में अपनी पार्टी से उमीद दुवार खड़े करके जिस तरह से ये करना चाहरा है उहाँ पर धंगे फैन लेके बहुत सारी उमीदे हो जाएगी तो मैं हमारे धलित भायों से विन्दी करता हूँ कि आप लोग तुटे नहीं एक जागा बने रहे और हिंदुत का साथ दे और मैं राजिस सरकार, केंदर सरकार, सभी सरकारों से ये विंती करता हूँ कि जिस तरह से अपने नंगे भाशन का नाच कर रहा है, उसके उपर तुरत एक्षन लेना चाहिए मैं आपके बाद दुवार आँगा, हमारे पास कमल बेनिवाल जी है, दलित नेता है और काफी राज्यों में इन्हों ने इस विशे के लिए काम भी किया है, आप इस पूरे परकरन को देख रहे हैं, आपकी क्या प्रतिक्रा है हमारी जो परकरिया है, यह है सबसे पहले कि जो ऐसी समाज को बातने कि इन लोगों ने बात की है, वह पिसिए के जोड़ने की वह इस पहले से कोई भाई-भाई-बाई हैं हम्हик हई है कोई ऐसा को दूर नहीं हुए कभी भी लेकि इन लोगों ने जो आपकी बार यह जो बात अलग बाटने की की है यह बहुत ज़्यादा गलत बात है मैं आपको एक और वीडियो दिखाना चाहता हूँ उसके बाद मैं आपके पास आता हूँ एक और वीडियो देखते हैं कि यह इसी मुद्दे को कैसे और अपनी अलग भाशा में दखता है देखिए तो उस्मानिया यूश्टी में दलित नौजवाने ने का कि नई हमो अब हम बड़े का गोश्ट खाएंगे उस्मानिया यूश्टी में तमाम दलित इस्टूडेंट्स ने का कि नहीं अब हम छोटा नहीं खा सकते अब हम बड़े कोई खाएंगे हम मा कोई खाएंगे हम गाई को खाएंगे हम भैस को खाएंगे है यह दलित इस्तूरेंटिन्ट ने कहा वहां पर और क्या का उनों ने कहा कि यह हमारे तैजीव का हिस्साए हु मिज़ितों के यह हमारे तैजीव का हिस्साए हम इसको नहीं छोड़ सकते कि आपको तकलीफ वहां हुई पेट में बोड़े नहीं हुए आपके लगदों नहीं भूगे महां पर जाना था जाके दलितों से मुखाबला करना था दलित नौजवानों के लोगों ने मुझसरब कैदा किया हमेशा खाती आएं और खाते रहेंगे हमारे पास रोज पीस्टिफिल होती है बिश्मिल्ला होते हैं हमारे हर महले जात में बDO LAK् ाहा होता है कभी जुरौत परी तो हमारे पास आओ इफ्रेश मिलता है हमारे पास कैसे तुवारे डलित को बीजे पी ने लेचाकर जेल में लादेवागा बंगारू लक्षमन दलिट है माडिगा कम्यूनिटी से उनका तालुक है अलाजाद के लोगों ने साथ साल में हिंदुस्तान को इत्ता खाया इत्ता खाया के खाखा कर मर गए नहीं कभी जेल में नहीं गए और एक दलिट सिर्फ एक लाग रुपय के लिए जेल में तरे गया कि मैं दलिट भाईयों को दावा जे फिकर देना चाहता हूं कि जिस जमात में तुम हो वो जमात आलाजाद ब्रह्मनों की जमात है और साथ बीजिपी के सुरेश राठोड जी दलित नेता जुड़ गए हैं दलितों को गाय का घोश खाने की मास खाने की बात यह किस तरीके से करता है और कैसे यह बीप फेस्टिवल को बढ़ावा देता है यह शब्द सुनने के बाद आप क्या करें सत्ताधरी पार्टी के नेता होते होई भी देखिए जो दलित सब्द का इस्तिमाल विसी महदे कर रहे हैं क्या कभी आपने सुना है कि कोई दलित जो अपने आपको हिंदू ना कहता हो कोई दलित ऐसा मिलेगा जो गाय का मीड़ खाना पसंद करता हो यह उसके नजदीक जाना पसंद करता हो यह के आज जिस अस्थान पर खड़ा है वह आज पंडे में लिखने में सबसे आगे है कहीं कोई कमी इस प्रकार की नहीं है आज दली समाज के साथ में जो ओवी सी इस तरह के बयान देकर उनके बीच में फूट डालने का काम करना चाहते हैं यह सरकार में विद्रो करने का काम करना हम इस मंच के माद्यम से उनका गोर गोरोध करते हैं अनिल जी आप कई प्रकार के राजनेताओं को देखते होंगे जो आपने राजनेतिक स्वालत के पूरती के लिए न जाने कितनी गंद फैलाते भी होंगे और खाते भी होंगे और हजम भी करते होंगे लेकिन इतने ज्यादा शर्म की बात है कि असद दीन उवेसी पड़े लिखे हैं बैरिस्टर एट लॉफ फ्रम लंडन है तो इनको तो कम से कम सोचना चाहिए कि ये क्या बोल रहे हैं मैं एक हट के बाद कहना चाहता हूं सुरेज जी कल को कोई हिंदू नेता खड़ा हो जाए और वो कहे कि इनके यहां भी प्रतिबंध है एक जानवर नामने लेना चाहता है अगर उसको काट के खाने की आवान वो कर दे तो फिर क्या होगा ये कहां बहुत पहुँचेगी इस बिलकुल बहुत गलत बात है और दुरभाग्य से वहां की सरकार जो है वो अल्पसंख्यक परस्त है और कुछ नहीं कर रही और केंदर सरकार को भी इसमें हस्तक शेप करना चाहिए इसके छोटे भाई पर तो शायद केस चल भी रहा है पर ये इस प्रकार केस ने वो तो ड्रामा था बस वो कुछ दिन के लिए अंदर भेजा दस जार उपए के जबानत पे बाहर भेज दिया ड्रामा खतम हो गया आगे कुछ नहीं है फिर वही भाषन चालू है और वही भाषन महाराश में दे रहा और इसलिए यह कारकम हम आपके सामने लेकर आए हैं बिलकुल इसको बड़ी स्ट्रॉंग ली कंडेम करना चाहिए और इसके स्ट्रॉंग एक्शन होना चाहिए और म इन पर कंट्रोल लगे ताकि यह बात आगे ना ज्यादा चाहिए और यहीं पर ही बंद होनी चाहिए तो मेरे ख्याल है कि गवर्मेंट ओफ इंडिया और तेलंगाना सरकार से भी मैं पील करूंगा कि निजी स्वार्थ से उपर उठके देशित की बारे से तेलंगाना सरका में इस विशे पर बोलते रहना लोगों को बात पहुंचाना और मांग करते रहना वापन करते रहेंगे मैं अमरीज जी कितना भी विवाद समाज में क्यों न हो जाए गाय भगवान ऐसे आस्ता के विशे का कभी उपयोग नहीं किया जाता खास करके उसको ठेस पहुंचान अनि भी कठोर सब्दों मनिंदा की जाए उनके इस बयान की वो कम है और मैं तो यह कहना चाहूंगा कि ऐसे आदमी को कठोर से कठोर सजा देनी चाहिए और मीडिया को इसका ऐसा ज्यादा प्रचार भी नहीं करना चाहिए और उन ताक्तों को भी बेनकाब करने की आवर्श लोग प्रियता हासिल करने के लिए भी जो नई पार्टि बनाते हैं उनके लीडर इस तरह की सथी लोग प्रियता हुन्हें हासिल हो जाए उसको वह जाद की बात है करने वालव उनको पहले सी लगाम लगानी चाहिए और इसका पुरसास remainder को कारवाई करनी चाहिए कानुनन कारवाई करनी चाहिए लेकिन इस तरह की बातों को अगर हम प्रचारित करेंगे तो समाज में गलत धारणा पेदा होगी और समाज को उस तरह का कुछ परसंट लोग फिर भी ऐसे होते हैं जो उदर बहक जाएं तो उन लोगों को बहकने से रोकने के लिए समाज में और तरह से जागर्टी लाने की आवशकता है और मैं समझता हूं कि आज दली समाज जो पढ़लिक करके वो अच्छी तरह से सोच रहा है और बा इसी ताक्तों से उनको धन मिल रहा है और मैं समझता हूं कि कुछ शाजसती पार्टियां हमारे देश की उसको बढ़ावा देने की कोशिच कर रही है क्योंकि वह अपना मनसूबा पालने के लिए अपने हित को साधने के लिए ऐसे नेताओं को बढ़ावा देती हैं हर तरह का बढ़ावा देती हैं हर तरह कि उनकी मदद करती हैं ऐसा मुझे कहने में कोई गुरेज नहीं है तो इस तरह की ताक्तों को भी देखना चाहिए और उनको भी बेनकाब करने की आवस्चक्ता है और मैं समझता हूं कि भारतिये समाज पर हमें गर्व है भारतिये समाज चा करेगा ऐसा मेरा मानना है बिल्कुल मैं आपको इसका एक और वीडियो दिखाता हूं लेकिन उसके पहले हम एक छोड़ा सा ब्रेक लेते हमारे पास आज इसका आट ऐसे वीडियो है जो दलित राजनीती के लिए यह किस हद तक गिर सकता है यह दिखाता है रुकते एक प्रेक के WAR आपका एक परफिसे सवागत है आप देख रहे है विंदास भोलों ने हम एपके सामने मुद्धा लेकर आए वह इसी के नंगादाच का लगातार 20 वाओत धिन हम आपके सामने लेकर आए है नंगनाश के कितने पहलों है और इन सारे पहईलों को आपके सामने दिखाने का उद्देश है, समाजक का कोई भी घटक, छोटा सा भी हो, बढ़ा भी क्यों नहों, सिका हो, अनशिका हो, पड़ा हो, अनपड़ा हो, या कैसे भी हो, बढ़ा हो, गरिब हो, श्रिमन्त हो, उः इसके बातों में नाए, कुकला करने के लिए पर्याप्त है इसके उपर आरोप लगते कि कई विदेशी शक्तियों के साथ मिलकर हिंदुस्तान को तबाह और फटा करने की बात करता है और इसका यह सारा फॉर्मुला बे से भारत में बहु संक्यन का हिंदु समाज को दोफाड करने में फोडो और होगा यह देखना है हलाकि मुझे विश्वास एक इस देश का दलित समाज कभी भी ऐसे लोगों के बातों में खास करके तब तो नहीं आएगा जब उनके धार्मिक आस्ता के साथ खिलवार करके उसका उप्योग किया जाएगा अब देश में कही पर भी कोई घटना हो रही है तो दलित अत्याचार के नाम पर वहाँ पर मिलने जा रहा है एक वीडियो आपको दिखाते हैं देखिए हमारा मानना यह है कि पुलिस जानती है कि ये वाकिया किस ने क्या क्या है कि ये शेहर का इलाखा नहीं है और अंगवाज शेहर नहीं है ये एक छोटा सा विलेज का अलाखा यहां पर सब को मालूं के कौन आता है कौन जाता है तो पुलिस अबतर करना चाहिए था उनको लि मरने वाला दलिट है मगर क्योंकि मरने वाला दलिट है इसी लिए अधियार की जा रही है नीट को कुई बताओ कि ये जो फीडियो ए ये महाराष्ट का है और विशेश बात यह कि तेलंगाना जिस सरकार का यह समर्थन कर रहा है वहां पर जब यह अंदरपदेश में किरन रिडिका समर्थन कर या तब यह किसी भी दलीत नेता या दलीत समाज में कहीं पर अत्याचार हुआ तो वहां पर नहीं गया क्योंकि आपने राज्जय में यह करने में इसको करके जहां नया इसे इंट्री कर रहा हैं बहाँ पर दलीतों का मसीहा बनकर उतरने की बात करता है क्या दलीत समाज इसके इस प्रहलोबन में या इसके इस खेल में किसी तरीके से बली पड़ सकता है देखे मैं समझता हूँ कि ना तो ऐसे नेता की बातों में दलित समाज आएगा ना मुसलिम समाज आएगा वो इस तरह की जो आज मुसलिम समाज भी सब जान रहा है कि हमारी जो तरक्की है वो जगड़ों से नहीं है हमारी तरक्की है सांती से अमन से और अमन और चैन और सांत की तरक्की है और दलित भी यह समझ रहा है कि हमें इन दूसरी लोगों के कहने में या किसी भी नेता के कहने में उस पचड़े में नहीं पढ़ना चाहता वह है भारत के समाज के साथ में मिल करके और अपने आपको जो मुख्य धारा से जोड़ करके चलता है मैं समझता हूं कि दोनों ही समाज चाह मुस्लिम समाज है चाहे दलित है और चाहे हिंदु धरम की और कोई भी कम आबादी वाली जातियां है मैं समझता हूं कि कोई भी यह नहीं सोचता कि हम इस तरह से बटके चलें चाहे राजनितिक हिसाब से वो कहीं भी किसी भी दल के साथ रहे लेकिन सम परंपरा को निभाते रहे हैं लेकिन उन परंपराओं में गलत परंपरा डालने की बात करने वाले ये लोग दूसरों से भी आपना कैसे प्रचार करवाते हैं एक मुस्लिम और एक दलित उमेदवार देकर लोगों को राज नहितिक दृष्टिकों से गाजर दिखाने का काम पेंसे जब करता हैं तो देखिए क्या होता एं? अठो मेरे प्यारे मुसल्मानों उठो वक्त आया है और मैं आप से पूछना चाहता हूं क्या हम शुलापूर से लेक्शन लड़े या ना है हम चाहते हैं कि एक हलके से एक मुसल्मान उम्मिदवार हो और दूसरे हलके से हमारे धंगर हमारे दलित समाज से कोई उम्मिद्वार बने क्या मन्जूर है यह देखिए बाइज इस प्रकार का कोई राजनेतिक प्रलोभन उमेद्वारी का दिया जाएगा तो कुछ हो सकता है क्या मैं पुछना चाहूंगा सुरेश राठोड़ जी देखेगा यह जो प्रलोभन हमारे समाज को या दिलित समाज को देने की बात कर रहे हैं इस तरह के प्रलोभन मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि हैदराबाद के निजाम ने डॉक्टर भिहुरा अंबेटकर जो समिधान के निर्माते थे उनको भी अपने समाज में जो सारा घात करने की बात कर रहे हैं मैं इस मंज के माध्यम से कहना चाहूंगा को उनको अपने ग्रेवान में जाकना पड़ेगा सोचना पड़ेगा आज दलित समाज जमीन से ओटकर बाबा भीमरा मेटकर की बदौलत सिक्षा के माध्यम से हर छेतर में आगे बढ़ा है अगर वो सुद्रों की बात करते हैं तो सुद्र के सबसे पहले चरण चुए जाते हैं पिर्थम स्थान ब्रहमन का दूसरा चत्रे का और तीसरा बैसे का चौथा स्थान अगर सुद्र का बतायत तो जुकने के लिए इनको अगर पढ़ना है उनके उपर कुठारा कात करने के बजाए उनके चर्णों में जाकर माफी मांगे जो उनको भर्गलाने की बात करते हैं हम इस मंज के माध्यम से उनका घोर बिरोध करते हैं चेताव नहीं देते हैं बैस कांगशा के तोर पर लगता है कि विदान सभा में लोक सभा में या किसी भी सदन में चोटे मोटे जगह पर पहुंचता है और कोई दूसरा तिकेट नहीं देता है और इसकी पारटी तिकेट देती है तो फिर ऐसे केस में कुछ लोग इसके साथ जा सकते हैं क्या देखिए देश में कोई भी हिंदू या ऐसी ऐसा नहीं है जो गाय का मास्का के टिकट लेना मनजूर करेगा देश में मैं तो आपके चैनल के मादम से यह कहना चाहता हूं कि कोई भी देश में ऐसा हिंदू नहीं है जो गाय का मास्का के टिकट लेना मनजूर करेगा और मैं तो OBC भ ऐसी समाज यह कहे हमसे टिकट ले लो और तुम ये वाला मास्क गा लो तो यह कहते तो इस पना पत भी छोड़ने के तैयर हूँ लिने टिकट दिलाऊंगा वह अगर यह कहने को ते यह भाशा समझता है जही वाशा और यह ऑफा झाले को तो हम भी देख लेंगे तिकट लेने करेंगे लेकिन अपनी घिनोनी राजनिती से वह बाज नहीं आएंगे अब लिए कि देश में कोई भी ऐसा को बीटिकर दीया जाएंगे लिया चाहने की दूर की बात है कि ये लोग ऐसे खागे ले सकते हैं तो हम भी सेकार से अपिल करेंगे कि इन टिकर दिये जाए और बीट खिलाया जाए मैं यह कहना चाहरा था कि देखिए इनको औरंगाबाद में समर्थन तो मिला है आप माने या ना माने वहाँ से इन्होंने सीड जीती है मैं दूसरी बात करना चाहता हूं सुरेज जी के असद वेसी तो लोगसभा के मेंबर हैं तो लोगसभा के सांसद के हैसियत से इनके आचरण पर कोई एक्षन नहीं लिया जा सकता बिल्कुल लेना चाहिए नंबर एक नंबर दो के चुनाव आयोग इसका संग्यान क्यों नहीं ले रहा क्योंके चुनाव आयोग में भी ऐसी बातों पर बड़ी सक्त पाबंदी है तो मुझे नहीं समझा रहा कि ये क्यों नहीं लिया जा रहा तो इस पर भी इन्हें ज़रूरी है कि इन्हें लेना चाहिए बिल्कुल क्योंके चुनाव आयोग का तो इतना गंडा खेल है चुनाव आयोग के उपास तो करोडो फोन जाने के बाद भी चुनाव आयोग ने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी लेकिन लोकसभा वाला मुद्द आपने अच्छा उठाया है कि इसका भाई जो विदायक है तो वहाँ पर विदान सभा के सभापती को और जो सांसद है वो लोकसभा के सभापती को यह कहा जा सकता है कि आपका जो सदश्य है इसका समाज में जो आचरन है निच्छित तोर पर दोनों सदनों के सदश्यों को शर्मिंदा करने वाला है और दोनों सदनों के स्पीकर को इस विशे में दखल देना चाहिए दर्शक जो कि इस विशे को फालो करें और विविन्न नेताओं को फोन करें वो लोकसभा के स्पीकर को भी फोन करें और तेलंगना के विदान सभा के स्पीकर को भी फोन करें और उ ऐसे में लोग सभा के सभापती ने भी इस विशे पर कुछ किया जा सकता है इसका एक और वीडियो दिखाते हैं उसके बाद आगे चल्चा को बढ़ाते हैं गुलबरगा में आज पूरे हवाम असादो दिन भाई और अकबोरी दिन भाई को बुलाने के लिए मुझे बेजे हैं कि एक दलीत के नाते एक दलीत के नाते और शड़ल क्यास्ट के नाते मैं गुजारिश कर रहा हूं कि एक असाद भाई से 25 करोड 25 करोड इंडुस्तान में मुसलमें ने मुसलमान लोग रहें लेकिन 28 करोड दलीत लोग हैं तो यह 25 करोड और 28 करोड दलीत एक हो गए तो इंदुस्तान हमकिभजा कर सकते हैं बोलके बुजारिश कर रहा है आज हमें अजादो दिन बाई और हम लोगों ने यमायम हिंदुस्तान में कम चेकम पच्छास सीट लाने का कोशिश करना है पूरे दलीत और मुसल्मान एक जूटों के आज हिंदुस्तान में लड़ना है तो दिखिए यह क्या बोल रहा है और यहीं फॉर्मॉला है जो मैं कह रहा था आनिल जी आनिल दरेंद्र आप पूस रहे थे यह इसका फॉर्मॉला है और एक दलीत निता है जो दलीत निता के मुझ से यह बाते कहलवा रहा है पच्छीस करोड की बात तो यह करता है आठाइस करोड कहने वाला भी कोई पगला धूंड के लाया है और अपने स्टेज से बुलवा रहा है बिलकुल सही कह रहे हैं आप और मैं आपको बधाई भी देना चाहता हूं इस बात के लिए कि आपने ये कि ये ऐसा जुलंत बधा उठाया है आज दुर्भाग्य से हमारा मीडिया भी वो चीजें प्रोजेक्ट नहीं कर पा रहा है जो राष्ट हित में हैं पार्टी हित को छोड़ी हैं पार्टी हित की बात नहीं मैं कर रहा है पर जिस तरीके की बात ये असदोवेशी और ये भाई करते हैं ये तो द सक्षक कारवाई अविलंब होनी चाहिए ताके दूसरों के लिए सबक बने अमरीज जी आप इतने साल से राजनीती करते हैं डेपूटी स्पिकर रहे चुके हैं लेकिन ऐसा दरिंदा गंदा फर्मॉल आपके दिमाग में निचित तोर पर इसले ने आया होगा क्योंकि आप स मैं आप में और यह किसी भी ना एक धर्म के लोगों को बांट सकते ना किसी एक बरादरी के के लोगों को बाड़ सकते हैं क्योंकि लोगों की आस्ता भारत की एकता से जुड़ी है भारत की संप्रभुता से जुड़ी है भारत के सम्मिधान से जुड़ी है भारत के लोक्तंत्र से जुड़ी है लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि ऐसे लोगों को बढ़ावा नहीं द द्रूब से क्योंकि यह लोग सथी लोक प्रीयता हासिल करने के लिए इस तरह की भासा का इस्तेमाल करते हैं और भारत के चुनाव आयोक को भी चाहिए क्या विजसे लोगों की पार्टी को जिस तरह जेल के सीक्षों से बाहर नहीं निकलने देना चाहिए, मैं इतना कहना चाहूँगा, भारत के समाज में जहर घोलने का काम कर रहे हैं, समाज को बांटने की कोशिज कर रहे हैं, अपनी सस्ती लोग प्रियता के लिए और अपनी राजनीतिक मनसूबे को हांसिल करने के लिए, तो इन पार्टियों पर बेन लगना चाहिए ऐसे लोगों को जेल के सीख्षॉमें डाल करके मुकदमा चलाया जाना चाहिए और इनको जेल से बाहर नहीं आने देना चाहिए बिलकुल और वी रैपीड कोर्व में चलना चाहिए जहां पर ततकाल निरने किया जा सके क्योंकि इनके भाषनों को देखके इनके इरादों को देखके इनके कर्दूतों को देखके किसी साक्ष की जरूरत नहीं है और लंबे मुकदमे चलाने की जरूरत नहीं है मैं कमल बिनिवाल जी के पाद जाऊंगा अपने इस भाषन को सुनने के बाद आप तो बहुत बड़े दली प्रवाइटों के लिए बड़े दुर्भागे पून बात है जो उन्होंने अपने मुझे कही है कि गाय का मीट खाना या खिलाना या जैसे भी कहा उन्होंने यह फार्मॉले की बात की है यह सरासर गलत कही है उन्होंने उसके खिलाप निकार माकोका के तहत इन पर मुकदमा चलना चाहिए यह तो देश में बहुत बढ़काओ बासने इनका और ऐसे लोगों को अभी समय रहते नहीं रोका गया तो यह देश के लिए बड़े नासूर पैदा होंगे और ऐसे लोगों पर जल्द जल्द चुनावाईयों को लगाम लगानी चाहिए और मैं देश के दल मुनित जी इसके ऐसी सारी बातों की आदत हो गई है और इसलिए वहां के लोग इसके खिलाप बोलते नहीं ऐसा तो नहीं है देखे साब मैं आपसे सब में पहले यह करूंगा इसका पिता जी जो वह ऐसी है उसका पिता जी जब 1984 में फर्स टाम मिंपी बना था अब उससे भी पूछिए कि हैदराबाद के इंदर उसने कितने दलिद भायों को मार कर रोट पर नंगा गिराया था नंगा तलवारों से काट कर हमारे दलिद भायों को मार गिराया था दलिद भायों को चाहिए कि साजिस के तहस फसना नहीं चाहिए इसके आगे फसना नहीं चाहिए मैं मेरे दलिद भायों से यही प्रात्ना करूंगा कि उसकी साजिश में नहाए और एक बात मैं आपको ये भी कहूंगा नाइन तेरा बावा 1984 में हमारे दर भायों का कतले आम किया था तो अगर तेरे में उत्ती ही ताकत है तो चार मिनार या कुद्परा के शेत्रे से टिकीट देके बता और दलीद प्रेम दिखाना अलग बात है लेकिन वास्तों में लेकिन वास्तों में दलीद का यमा यम चाहती है तो 1984 हैदराबाद में जितने दलिद भायों का कतले आम हुआ था और उनके घरां कबजे किये गए थे मैं असत से पूचता हूं कि जिस तरह के से तुने हमारे दलिद भायों का कतले आम किया और घर कबजा किया है वह वापिस दे क्या वो देगा सुरेजी बिल्कुल और एक कबजा करने का खंदानी धंदा लगता है इसलिए हिंदुस्तान पर कबजा करने की बात इसके लोग करते हैं दूसरे रज्जों के छोड़े छोड़े नेताओं को बुला कि है हिदराबाद के मंच से यह आपने आपको हीरो बनानी की कैसी कोशिश करता है थोड़ द और आप जैसे पैदा होते हैं कि अवाम मुसल्मेन मुसल्मेन और दलीत आपके साथ देंगे आपके साथ देंगे और दलीत के दलीतों से भी आप ले चलो दलीतों से भी ले चलो हमें एक टे बाबा साब अम्बेर कर उसके बाद आप ही है हमारी भी तो असा दो दिन भाई और अग्बोरी दिन भाई आप जतन से रहना कि बुरे नजर लगे आएगे यह तो ऐसा हो गया जैसे कोई मा अपने कालू को कह दिये कि तुमको नजर ना लगे हाला कि यह रंगभेट की बात नहीं कर रहा हूं लेकिन किसी राक्षस को नजर ना लगने की बात करने वाला यह दलित नेता नाम तो नहीं जानता कहां से पगला पगड़ के लाया है आप अप लोगों को नहीं लगता कि बाबा साब जी का नाम यूज करके कुछ लोग इसके साथ जुड़कर अपना उल्लू सिदा करें और ऐसे लोगों पे रोक लगानी चाहिए अब इसको जानते हैं यह जो आभी वीडियो देख रहा था और इन लोगों को बिल्कुल आजादर ना गूमने दिया जाए लेकिन क्या कोई दलीत नेता किसी मंच पर जाकर बाबा साब के बात आप ही है ऐसी बात करना मरी जी लेकिए मैं इतना बताना चाहूंगा ना तो बाबा साब डांक्टर भीमराव अम्मेडगर के अनुई हैं वो बिल्कुल ऐसे लोगों की बरगलाने में या ऐसे लोगों की बातों में नहीं आएंगे और यह जो पूरा समाज के ठेकेदार बन रहे हैं जैसा कह रहे हैं के 28 करोड दलीत आपका साथ देंगे कोई दलीत ऐसे नेताओं का साथ नहीं देगा यह मैं विस्वास के सब के लिए बराबर है और भारत को सब लोग एक सुत्र में प्रो देखना चाहते हैं एक सुत्र में प्रोया हुआ देखना चाहते हैं एक जुट देखना चाहते हैं और अखंडित भारत की कल्पना जो बावा साव अमेड करने समीधान के माद्यम से की बापू गांधी जी के विचारों में जो ये अखंड भारत की जो वकालत है और उनके ही नहीं लेकिन अबदुल कलाम साब नेता जैसे भी इस देश के नेता रहे हैं जो पाकिस्तान नहीं गए और वो हिंदुस्तान में रहे करके उन्होंने देश की मजबूती के लिए काम किया हम ऐसे नेताओं क के लिए कहता है कि जाएंगे नहीं लेकिन जाएंगे तो ताज महाल लेके जाएंगे कुत्ब मिकाद लेके जाएंगे लाल किला लेके जाएंगे ये लूट की जो वंशवत इनकी परंपरा है ये चीज़े लेके जाने की बात करता है और एक तरफ दलीतों की बात करता है द कि सुरेश जी मैं यहां पर तीन दलित नेता बैठे हुएं बड़े बड़े क्या आज दलितों में लीडर्शिप या नेत्रित्व का एक वेक्यूम आगे है क्या क्योंकि जहां तक मैं समझ पाया हूं कि मायवती जी ने अच्छा कंसॉलिडेट किया था और दलितों को आगे बढ़ाने के लिए उन्होंने कुछ कदम ठोस काम भी किये थे बाद में वो थोड़ा फरक पड़ गया पर ये आज दलित समाज का कोई नित्रित्व मुझे बड़ा क्लियर नज़र नहीं आ रहा हा लेकिन हलाकि मायवती की बाकी विशों की कितने भी निंदा की जाए मायव पाल्टी करें जड़ बताया दे रहा हूं जिसे के अब ही हम मालने के बीस पी ने भी दलीतों की जट की है कॉंग्रेस ने भी दलीतों की जट की है एक जांपाल के तोबर हमारे गोदम जी बैटें टिप्टी स्पिकर रहे हैं यह हमारे लिए गरब की बात थी ऐसी जीवन राम जी एक बड़ा चेरा कई नाम हो सकते हैं डोक्टर भियू राम बेटकर आज अगर हम भारते इंदा पाल्टी की बात करेंगे तो मानिया थावर्चन के लोजी एक बड़े नेता है और भी कई नाम लिए जा सकते बहुत बहुत बड़े नेता है इसले देश के अपने काबलियत से पहुँची वह बहुत इंपर्टन्ट है और जो भी धलित चाहे किसी भी वर्ग से हो अगर उसमें काबलियत है तो उसे मौका मिलेगा लेकिन मैं एक चीज शुरेज जी में एक चीज क्याना चाहूंगा देश का दलित ना तो आंत्यगवादी कभी रहा ना भू माफिया रहा ना सड़क माफिया रहा ना खनन माफिया रहा वो देश को ना नक्सलवादी रहा देश के दलित का विश्वास इस देश के समिधान में रहा और समिधान के पिर्टी वो अपने आपको समर्पित रखता ह बिल्कुल वो अपने देश के प्रेम रखता है उस तरंगे के प्रेम रखता है इसले गरीबी के आदार पर आतंगवाद की बात करना या नकसलवाद की थेरी जो कमिनिश लोग रखते हो गलत है दलित समास से सबसे जादा गरीब वर्ग होते हुए भी किसी ने देश के खिला है देखिए अजीजाने विल्ला अभी आप और हमने उस्माने विरस की अदलिस स्टूडेंट के सदर के जजबात को सुना और उनके जजबात को और उनकी बात को सुने के बात यखिनन मैं समझता हूँ कि गरीम की तरह और नौजवान आगे बढ़ेंगे दलित समास से तो वो दिन दूर नहीं जब आंगरा परदेश में भी जिस तरह उतर परदेश में मयावती ने सबसे कमजोर समास के सबसे कमजोर योगों को तासत बख्षी तरपरदेश खियासत में के तो लंबा लंबा भाषन है हम इसके बाख पॉलिटिकल बात को रखने के बजाए हम इसके मुद्धोप के आधार पर आते है कि आपने भाषनों में कुछ उप्छ जगह पर दलीतों की बात कैसे कराए और कैसे दलीतों के बात के साथ या आगे बढ़ाता है मैं इसका एक और आखरी बाइट आज के खारिकम की दिखाता हूं क्या कहता है कि अध्या आगे और आगे आगे विफ्वाटा पुझा बड़ा आगे आगे लिश्टरा पन जिखाता है जिखाता है जा एक लिख अगे बादर ने त्रग 450 ब्लच अधन. इसको जादा नहीं दिखाते में कुल मिला के कहना चाहूंगा यह वो भशन है जो इसने विदानसभा में तेलंगना के अंदरपदे संयुक्त अंदरपदे जब था तब उसके विदानसभा में दिया था और एक विशेश बात यह है कि जब डलीत या मुस्लिम दोनों में किसी एक रिजर्वेशन की बात अगर एकी मानी जाएगी ऐसा होगा तो क्या होगा एसा जब किरन कुमारिडिन इसको निजी बीटिंग में पूछा तो इसने कहा कि डलीत रिजर्वेशन रहने दिजे हमें मुस्लिम रिजर्वेशन चाहिए ये इसका डलीत रिजर्वेशन का आसली चेहरा है जो भाषन आप सुन रहे थे ये यूटूब पर भी है इसको भी देख सकते हैं और अदलित समाज के उन लोग जो कुछ इसके बातों में बरगला कर इसके साथ गए हैं वो इसके सच्चाई को समझ सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद म मैं जाओंगा पहले मुनिश सिंग जी के पास मुनिश जी इसका यह जो चेहरा है कि दोनों में से एक रिजर्वेशन को देने की बात आती है तो दलित का रहने दीजिए पहले मुसल्मानों का दीजिए इस बात का प्रचार अंदर प्रदेश में आप पूरा क्यों नहीं कर से सांप्रताइक हिंदुत्ता को ठेस पहुंचा रहा है संबे पहले मैं हमारे दलित भायों से प्रापना करूंगा कि जिस तरीके से यह हमारे दलित भायों के बारे में कहता है तो मैं खास तोर पर आपसे सुरे जी यह कहना चाहूंगा कि यह कारिकरम शायत मायावती जी द देखने को कहा है नेता देख भी रहे लेगिन आनिल जी देश के राज नेता इसके खिलाब बोलने से क्यों डरते हैं मैं जिसे मायवती हो या तमाम बाकी कई यह इसे लोगे जिन लोगों ने मुझे समस करके फोन करके कहा कि यह महिम बहुत अच्छी है और इसको एक्सपोज आप कर रहे हैं जान पे खेल के नाम पे खेल किया सारी खत्रों को मौल कर हम इसके खिलाब जो बोल रहे हैं यह इस महिम का समर्दन तो सब कर रहे हैं लेकिन इसके खिलाब बोलने को कोई तयार नहीं क्या OVC का मतलब मुसल्मानों का ब्रैंड ऐसा तो नहीं हो गया है और ऐसा होना देश के लिए कितना बड़ा खत्रा हो सकता है बहुत बड़ा खत्रा है और इसलिए नहीं कोई एक्शन ले सकता है बाकी पार्टी इसकी मैं बात कर है तो मुझे तो इस बात पर आश्चरे है कि केंद्र सरकार ने अब तक इस पर कोई कारवाई क्यों नहीं करी तो उन्हें मैं समझता हूं कि एकदम कारवाई करनी चाहिए देखिए ये बात सिर्फ एक वर्ग विशेष तक नहीं है ये देश को तोड़ने और देश में दं कि किसी भी सरकार को स्वीकारिय नहीं होना चाहिए तेलंगाना सरकार को भी नहीं होना चाहिए किसी को भी नहीं होना चाहिए लेगिन दुर्भाग है मैं कारेकम के आखिर में एक पहलू पर मेरा मेरा दृस्टी कौन क्या है मैं मुझे क्या लगता है कि क्यों बोल रहा है क क्योंकि मैं तादात में के साथ इस विशे के साथ जुड़ा हूं मैं दस साल करीब मुझे दिल्ली में आने को हुए है मैं दस साल में कोई ऐसा महना नहीं गया जिसमें मैं दिल्ली के बाहर नहीं गया लेकिन इस बार मैंने दिवाली नहीं मनाई मैं दिवाली से लेके आप त सारो लोग पाचो लोग जो जुड़े हैं अपनी राय रखें मुझे ऐसा लगता है कि जब एक्स्ट्रिमिस्ट मुसल्मानों का इस देश में आती हो जाएगा एक्स्ट्रिमनीजम हो जाएगा खास करके इसके भाई जैसे लोगों का तब अपोच करने वाला सबसे पहले कोई रहेगा तो दलित समाज का रहेगा ऐसा मेरा अनुमान है क्योंकि जान पर खेल कर संगर्श करने की भाउना इस समाज में सबसे ज्यादा होती है क्या इसलिए डर के भी कैलकुलेशन तो है 28 करोर और 25 करोर का लेकिन आपने आपको बचाने के लिए भी इस समाज के बारे में यह ऐसा एप्रोच रख रहा है यह कारण है क्या मैं बात करूँगा सुरेख जी से शुरू पास सेकंड में आपनी बात को कही है देखिए केवल अंतगवाद फैलाने की दृष्टी से जिस परकार के बक्तवए ओविश्य बचने के लिए इसके खिलाप अगर खड़ा कोई सकता है तो डली समाज से हो सकता है और इसके लिए खड़े हैं डट के खड़े हैं हृम इसको जवाब देंगे हर पहलु में जवाब देंगे चुलाओं में भी जवाब देंगी आज तक इन्हों न growers के विरूध मेंaf यह प्रसंद उठा है पूरा देस Soldier दलीतबी जाग गया, इसकी चाल को समझ गया दलीतों का बात करने का कारन अपने आपको बचाना यह है, यह मैं कहा रही हू 수도 देखो यह दलीतों की झो राजनिती कर रहे हैं वोड बैंक के लिए कर रहे हैं और यह बड़े सप्रवनाइक की बात हैservice टली та को साथ में घाय कंके मास काने के लिए भी कह रहे हैं और घुली तबीने अपना भाई मानें तो क्या सुखर का लेंगे यह घुस्ष का लेते हैं तो ठीक हम भी घुली चलो तियार हो जाते हैं किसी कारण से लेकिन अगर यह नहीं 국ािए में आप 10 रखके लालच में को देख रहे वह टेकर लालच में आकर इसकी समाज पोचे तनी समाझ के नेटा पहुचे और विरोत करे और घर-घर जाके दलीद भाईयों को समझाए कैसी पार्टी का ऐसी नेता का बिरोद करे हम जो चीजे जो चर्चा आज निकल करके आई है उसका अन्त में उसमें इतना कहूंगा कि मैं दलीद समाज से भी कांगा कै ऐसे नेताओं की बातों में वो ना आए और मुस्लिम भाईओं से भी कहूँगा कि इससे हर धरमकार हर जाती के लोगों का हिरास होगा उनके उन्नती अवनती की तरफ जाहेगी इसलिए ऐसे नेताओं की चाल में नहीं आना चाहिए और समाज के साथ में रहना चाहिए और पूरी तरह से अपनी उन्नती की दिखाते हुए उन्नती की तरफ बढ़ने के लिए समाज में समरस्ता लाने की बात करनी चाहिए भाइचारे की बात करनी चाहिए मैं सुरेज जी दलित समाज का अभार प्रगट करना चाहता हूँ कि अगर हिंदू समाज को बचाया है किसी ने सही माहिने में तो दलित समाज ने बचाया है और आज भी एक अफसर आया है जबकि दलिक समाज से हम पेक्षा करते हैं कि वो ना केवल इन्हें रिजेक्ट करेंगे इन्हें पूरी तरह से ना कारेंगे बलके हिंदू समाज को फिर से जो भी खत्रा है उसको मिटाने में दर्शकों को एक खुशी के बाद बता रहा हूँ क जो भी व्यक्ति जाएगा उसके सामने हम दलितों को बदनाम करने की कोशिश के तोर पर इसने जो गाई की बात कही है इसके बैनर और होल्डिंग हम लेकर जाएंगे और इसकी बात के सपश्टी करन के बगर यह दिल्ली में कोई रैली नहीं कर पाएगा यह मुझे लाइव स्कत्राइब को आपके सामने लाइव लेकर आते है रात को 18-89 इसका रिपीट होता है रात को 11 बजे रात को 11 बजेए और दुसरे दिन संक्या और बड़ी तेजी से आगे बढ़ रही है मैं आपको फिर याद दिला दू कि मुहीम रुख नहीं रही है हम इभिन्न पहलू के साथ इसके जितने डाइमेंशन हो सकते है वो सारे लेके आपके सामने रोज आ रहे हैं कल फिर आएंगे नए मुद्दे के साथ आपके आपके साथ दर्शकों के आभार के साथ सबको जहन